नमस्कार शिक्षार्थियों, पिछली इकाई में हमने नवाचार और प्रसार पर चर्चा की थी, जिससे हमने जाना था नवाचार को, संचार तथा प्रसार प्रक्रिया को, नवाचार के प्रसार और नवाचार निर्णय प्रक्रिया को। आज की दूसरी इकाई में हम चर्चा करेंगे अभिग्रहण यानी अडॉप्शन पर, जिसके अंतर्गत आप जानेंगे अभिग्रहण यानी अडॉप्शन क्या होता है, अभिग्रहण प्रक्रिया, अभिग्रहण की दर, अभिग्रहण के लिए जनादेश क्या है, अति अभिग्रहण अति अभिग्रहण क्या होता है, नवाचार के अभिग्रहण एवं विसरण की प्रक्रिया में प्रसार अभिकर्ता की क्या भूमिका होती है और अभिग्रहण की माप कैसे की जाती है। तो शुरुआत करते हैं। प्रसार शिक्षा का तंत्र एक महत्वपूर्ण कार्य कृषि अनुशंसाओं की जानकारी किसानों तक पहुंचाना है तथा उन्हें अपनाने के लिए प्रेरित करना है। जब तक किसान उन्हें अपनाएँगे नहीं, अपने अपने घरों तथा खेतों में उनका प्रयोग नहीं करेंगे, तब तक विकास की गति धीमी ही रहेगी तथा ग्रामीणों का जीवन स्तर भी निम्न ही रहेगा। इसलिए विकसित तकनीकों को किसानों तक पहुंचाना, उन्हें अपनाने के लिए उन्हें प्रेरित करना, उनका प्रचार एवं प्रसार करना भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। साथ ही यह भी देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कितने ग्रामीणों ने इसे अपनाया है और यदि नहीं अपनाया है तो इसके पीछे के क्या कारण रहे हैं। एक नए विचार को ग्रहण करना अथवा ग्रहण नहीं करना व्यक्ति की सोच पर निर्भर करता है। नव प्रवर्तन को स्वीकार करने का निर्णय लेने से पहले व्यक्ति कई बौद्धिक स्तरों से गुजरता है, जिसमें एक लंबा समय भी लग सकता है। यदि व्यक्ति किसी नए विचार को अपनाने के लिए मानसिक रूप से तैयार है, तभी वह उसे अपनाता है, परंतु यदि वह उस विचार के परिणामों से संतुष्ट नहीं होगा तो वह उस विचार को अपनाने के बाद भी अस्वीकार भी कर सकता है। आइए इस इकाई में अभिग्रहण के बारे में विस्तृत चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं अभिग्रहण क्या होता है। अभिग्रहण को अंगीकरण भी कहते हैं। सामान्य शब्दों में किसी चीज़ को अपनाना ही अभिग्रहण यानी अडॉप्शन है। विकसित तकनीकों को ग्रामीणों तक पहुंचाना, उन्हें अपनाने के लिए प्रेरित करना, उनका प्रचार प्रसार करना भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। साथ ही यह देखना भी ज़रूरी होता है कि कितने ग्रामीणों ने इसे अपनाया है। तो जो अभिग्रहण प्रक्रिया होती है उसमें नए विचारों को अपनाने से पहले ही एक व्यक्ति विभिन्न अवस्थाओं से मानसिक रूप से गुजरता है। अभिग्रहण प्रक्रिया के मुख्य पांच चरण होते हैं, जिसमें से सबसे पहला है जानकारी यानी अवेयरनेस, रुचि इंटरेस्ट, मूल्यांकन यानी इवैल्यूएशन, परीक्षण यानी ट्रायल, अधिगमन यानी अडॉप्शन।
इन सब के बारे में हमने पिछली इकाई में चर्चा की है। अभिग्रहणकर्ताओं का वर्गीकरण। अब हम जानते हैं अभिग्रहणकर्ताओं का वर्गीकरण, यानी जो अडॉप्टर्स की कैटेगरी है वो क्या है। सामाजिक व्यवस्था में सभी व्यक्ति किसी नई तकनीक को एक साथ अधिग्रहित नहीं करते हैं। कुछ अभिग्रहणकर्ता यानी अडॉप्टर्स नई तकनीक को अति शीघ्र अधिग्रहित कर लेते हैं, तो वहीं कुछ अति विलंब से नई तकनीक को अधिग्रहित यानी अडॉप्ट करते हैं। तो इसमें से जो सबसे पहली कैटेगरी आती है वो होती है अग्रग्राही यानी इनोवेटर्स, जिन्हें हम नव प्रवर्तक भी कहते हैं और एक सामान्य भाषा में हम इन्हें उद्यमी भी कहते हैं। ये वे व्यक्ति होते हैं जो किसी नई सूचना को प्राप्त होते ही ग्रहण कर लेते हैं। ये विज्ञान में विश्वास करने वाले खोजी प्रवृत्ति के लोग होते हैं। समाज में ऐसे व्यक्तियों की संख्या दो दशमलव पाँच प्रतिशत होती है। ऐसे व्यक्तियों में कुछ विशेषताएँ होती हैं, जैसे यह प्राय शिक्षित होते हैं, ये आर्थिक रूप से संपन्न होते हैं तथा जोखिम उठाने का साहस होता है, नेतृत्व का गुण रखने वाले होते हैं। इनका जनसंचार माध्यमों जैसे टेलीविज़न, रेडियो, इनसे लगाव होता है। मानसिक रूप से नई तकनीकी जानकारी प्राप्त करने को यह हमेशा तत्पर रहते हैं। इनके सरकारी संगठनों, उच्च स्तर के अधिकारियों से संबंध होते हैं। इन लोगों के माध्यम से ही क्षेत्र में नई तकनीक का प्रसार आसानी से होता है। दूसरी कैटेगरी है शीघ्रग्राही यानी अर्ली अडॉप्टर्स की, जिन्हें हम सामान्य भाषा में सम्मानी भी कह सकते हैं। ये वे व्यक्ति होते हैं जो किसी नई तकनीक जानकारी होने के पश्चात शीघ्र ग्रहण करते हैं, लेकिन अग्रग्राही की अपेक्षा ग्रहण करने की इनकी गति थोड़ी धीमी होती है। अर्थात ये व्यक्ति नई तकनीक की सोच समझकर प्रयोग में लाते हैं। समाज में ऐसे व्यक्तियों की संख्या तेरह दशमलव पाँच प्रतिशत होती है। ऐसे व्यक्तियों में कुछ विशेषताएँ होती हैं, जैसे ये उम्र, शिक्षा व कृषि अनुभवों में मध्यम स्तर के होते हैं। ये कभी-कभी कृषि पत्र पत्रिकाओं को भी पढ़ते हैं। इनका उच्च मध्यम आर्थिक एवं सामाजिक स्तर होता है। सरकारी संगठनों की गतिविधियों में यह कम भाग लेते हैं। ये व्यक्ति समाज का नेतृत्व तो नहीं करते, लेकिन सामाजिक गतिविधियों में सक्रिय भाग लेते हैं। यह समाज का अनौपचारिक नेतृत्व करते हैं। इनकी कृषि सूचनाओं का स्रोत सामान्यतः इनके पड़ोसी और मित्र होते हैं। चौथी कैटेगरी है विलंब बहुसंख्यक यानी लेट मेजॉरिटी, जिन्हें हम संशयी भी कहते हैं। ये वे व्यक्ति होते हैं जो नई तकनीकी एवं विचार को काफ़ी विलंब से अपनाते हैं। यह प्रायः अशिक्षित होते हैं। यह लोग आवश्यकता से अधिक सावधानी बरतते हैं।
समाज में ऐसे व्यक्तियों की संख्या चौंतीस प्रतिशत होती है। ऐसे व्यक्तियों में कुछ और विशेषताएँ होती हैं। ये व्यक्ति कम शिक्षित एवं अधिक आयु के होते हैं। ये सामाजिक संगठनों के सदस्य होते हैं, लेकिन उनकी गतिविधियों में कम भाग लेते हैं। यह व्यक्ति कृषि पत्र पत्रिकाओं का बहुत ही कम उपयोग करते हैं। इनकी आय भी कम होती है, इनके खेती का आकार भी छोटा है, होता है और जोखिम सहने की क्षमता भी कम होती है। तो जो पांचवी कैटेगरी होती है, उन्हें कहते हैं अंतिम ग्राही यानी लास्ट अडॉप्टर्स। ये वे व्यक्ति होते हैं जो किसी नई तकनीक को प्रयोग करने वाले अंतिम व्यक्ति होते हैं। ये नई जानकारी को तब अपनाने का प्रयास करते हैं जब खोज का महत्व ही समाप्त होने लगता है। इनका दृढ़ विश्वास अपने द्वारा अपनाए जाने वाली पद्धतियों में होता है। इनके व्यवहार को बदलना बहुत ही कठिन होता है। समाज में ऐसे व्यक्तियों की संख्या 16 प्रतिशत होती है। ऐसे व्यक्तियों में कुछ विशेषताएँ होती है, जैसे यह कम शिक्षित अथवा अशिक्षित होते हैं, इनका सामाजिक आर्थिक स्तर बहुत छोटा होता है, यह रूढ़िवादी होते हैं, ये दूसरे ग्रामीण नेताओं में विश्वास रखते हैं, ये नए विचारों के प्रति उदासीन रहते हैं, सूचना के स्रोत इनके सगे संबंधी होते हैं, वैज्ञानिक पद्धतियों में इनका कम विश्वास होता है, व इनका जनसंचार माध्यमों अथवा कृषि पत्रिकाओं से कोई संबंध नहीं होता है। तो तो अब जानते हैं अभिग्रहण की दर क्या होती है। अभिग्रहण की दर का संबंध उस गति से होता है जो एक सामाजिक व्यवस्था या पद्धति में सदस्यों द्वारा अपनाई जाती है। अभिग्रहण की दर को मापने के लिए मुख्यतः एक निश्चित प्रतिशत तथा आवश्यक समय की लंबाई जिसे सामाजिक प्रणाली के सदस्यों ने नई खोज को अपनाने में लगाए से मापा जाता है। रॉजर्स के अनुसार नवाचार को अपनाने की दर को प्रभावित करने वाले कई कारक होते हैं, जैसे नवाचार के कथित गुण, नवाचार निर्णय का प्रकार, संचार माध्यमों का प्रयोग या उपलब्धता, सामाजिक प्रणाली की प्रकृति और विस्तार एजेंट के प्रचार प्रसारों की सीमा। अब जानते हैं कि अधि अभिग्रहण यानी ओवर अडॉप्शन क्या होता है। जब एक व्यक्ति नए विचारों को पूरे जोर शोर से अपनाने में लग जाता है, जब विशेषज्ञों को लगता है कि उन्हें अस्वीकार कर देना चाहिए। एक नए विचार के बारे में अपर्याप्त ज्ञान के कारण होता है। नवाचार के परिणामों की भविष्यवाणी करने में असमर्थता के कारण अति अभिग्रहण होता है, जैसे कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग अति अभिग्रहण यानी ओवर अडॉप्शन का एक उदाहरण है। कई क्षेत्रों में अति अभिग्रहण यानी ओवर अडॉप्शन एक बहुत बड़ी समस्या होती है। कभी-कभी ओवर अडॉप्शन तब होता है जब किसी नवाचार की कुछ विशेषता या उप विशेषता को किसी व्यक्ति के द्वारा इतना आकर्षक माना जाता है कि यह अन्य सभी विचारों को अस्वीकार कर देता है। उदाहरण के लिए, एक उपभोक्ता नवाचार का प्रतिष्ठा प्रदान करने वाला पहलू किसी व्यक्ति के लिए इतना महत्वपूर्ण हो सकता है कि ओवर अडॉप्शन का कारण बनता है।
ओवर अडॉप्शन को रोकने के लिए प्रसार कार्यकर्ता द्वारा उपभोक्ताओं के बीच नव प्रवर्तन का विस्तरण तेज करना नव प्रवर्तन निर्णय अवधि को छोटा करने का सबसे अच्छा तरीका होता है। तो आवृत्ति के आधार पर समय के ऊपर रखने पर नव प्रवर्तन का अभिग्रहण एक सामान्य घंटी के आकार वक्र का अनुसरण करता है। यदि अभिग्रहणकर्ता की संचयी संख्या को रखा जाता है तो परिणाम स्वरूप एस आकार का वक्र बनेगा। समय अवधि में कुछ अभिग्राही होने पर एस आकार का वक्र धीरे धीरे बढ़ेगा और प्रणाली में लगभग आधे व्यक्तियों द्वारा ग्रहण करने पर इसकी गति अधिकतम बढ़ती है और कुछ विशेष व्यक्तियों द्वारा अंतिम रूप से ग्रहण करने पर क्रमशः धीमी गति से बढ़ती है। जैसा कि मनोवैज्ञानिकों द्वारा बताया गया है कि एस आकार वक्र अध्ययन वक्र जैसा है। सामाजिक व्यवस्था में प्रत्येक अभिग्रहण एक समझ के तहत होता है, जो व्यक्ति द्वारा अध्ययन प्रयास के समकक्ष होता है। यह दोनों वक्र समान आंकड़े सामाजिक व्यवस्था के सदस्यों द्वारा समय पर नव प्रवर्तन के अभिग्रहण के लिए हैं, लेकिन घंटी आकार वक्र इन आंकड़ों को प्रत्येक वर्ष ग्रहण करने वाले व्यक्तियों की संख्या के अनुसार दर्शाता है। वहीं एस आकार वक्र इन आंकड़ों को संचयी आधार पर दर्शाता है। अभिग्रहण को प्रभावित करने वाले बहुत कारक होते हैं, जैसे सबसे पहला है व्यक्तिगत कारक, जिसे हम पर्सनल फैक्टर भी कहते हैं। कुछ व्यक्ति नई जानकारी या विचार को शीघ्र ग्रहण कर लेते हैं, वहीं कुछ व्यक्ति शीघ्र ग्रहण नहीं करते हैं। इसके भी कुछ कारक होते हैं, जैसे सबसे पहला है आयु। युवा वर्ग के किसान अधिक आयु के किसानों की अपेक्षा नए विचारों को शीघ्रता से ग्रहण करते हैं। इसका कारण हो सकता है कि युवा किसानों में अधिक आयु के किसानों की अपेक्षा जोखिम सहने की क्षमता अधिक होती है और युवा किसानों में नया काम करने की भी दृढ़ इच्छा शक्ति होती है। अगला है शिक्षा यानी एजुकेशन। जैसे शिक्षित किसान अशिक्षित अथवा कम शिक्षित किसानों की अपेक्षा नए विचारों को शीघ्रता से ग्रहण करते हैं। अगला है मनोवैज्ञानिक कारक यानी साइकोलॉजिकल फैक्टर्स। विश्वसनीय सूचना स्रोत यानी तथ्यपूर्ण स्रोत नए विचारों को अपनाने में बहुत प्रभावशील सिद्ध होते हैं। इसके अलावा मानसिक रूप से लचीले व्यक्ति नए विचारों को शीघ्रता से ग्रहण करते हैं, जबकि मनोवैज्ञानिक दृष्टि से कमज़ोर स्वभाव के व्यक्ति नए विचारों को ग्रहण करने से भयभीत होते हैं। अगला कारक है सांस्कृतिक यानी कल्चरल फैक्टर्स। मनुष्य के जीवन में सांस्कृतिक कारकों जैसे जीवन मूल्य एवं अभिवृद्धि का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रहता है।
जिनके जीवन मूल्य उच्च होते हैं, वे व्यक्ति सदा परिवर्तनशील रूप से कार्य करते हैं। वहीं दूसरी ओर रूढ़िवादी और समाज से अलग रहने वाले व्यक्तियों अपने पुराने विचारों पर ही चलना पसंद करते हैं। इसलिए अभिग्रहण प्रक्रिया में मनोवैज्ञानिक कारकों की भी महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। इसके अलावा कुछ अन्य कारक होते हैं, जैसे व्यक्ति का अनुभव, व्यक्ति का दृष्टिकोण, व्यक्ति की परिवर्तनशीलता, व्यक्ति की स्मृति आदि। व्यक्तिगत कारकों के बाद अगला कारक है सामाजिक कारक यानी सोशल फैक्टर्स। व्यक्ति का सामाजिक जीवन स्तर एवं सामाजिक संबंधों का उसके जीवन स्तर पर सीधा प्रभाव पड़ता है। जिन व्यक्तियों का सामाजिक जीवन उच्च स्तर का होता है, वही सदा परिवर्तनशील होते हैं। इसके अंतर्गत है सामाजिक मूल्य यानी सोशल वैल्यूज़। किस सीमा तक परिवर्तनों को ग्रहण किया जाता है, यह समूह के मूल्यों और अपेक्षाओं और व्यक्ति के स्वीकार करने की अपेक्षा की सीमा पर निर्भर करता है। जहाँ परंपराओं और मूल्यों को बनाए रखने पर अधिक ध्यान दिया जाता है, वहाँ नए विचारों को ग्रहण करने की गति धीमी होती है। दूसरी ओर जहाँ व्यक्तित्ववाद और व्यक्तिगत सफलता पर जोर दिया जाता है, वहाँ नए विचार तीव्र गति से होते हैं। फिर है स्थानीय नेतृत्व यानी लोकल लीडरशिप। ग्रामीण क्षेत्रों में परिवर्तन एवं नए विचारों के अधिग्रहण को स्थानीय नेता बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं। शिक्षित युवा नेता सदा नए विचारों को ग्रहण करके अपने मित्रों को ग्रहण करने के लिए प्रेरित करते हैं। कुछ समाजों की स्थिति ऐसी होती है कि जब तक उस समाज का नेता किसी नए विचारों या तकनीक को ग्रहण नहीं कर लेता है, तब तक उस समाज का कोई भी व्यक्ति उन विचारों को ग्रहण नहीं करता है। इसलिए अधिग्रहण की प्रक्रिया में स्थानीय नेता का सीधा प्रभाव पड़ता है। अगला है सामाजिक संबंध यानी सोशल कॉन्टैक्ट्स। व्यक्ति के समाज के अंतर्गत तथा समाज के बाहर के संबंध नए विचारों एवं तकनीक के अधिग्रहण व विस्तरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यदि व्यक्ति किसी एक ऐसे क्रियाशील संगठन से संबंध है जो सदा क्रियाशील रहकर व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन लाता है, तो स्वाभाविक रूप से व्यक्ति के व्यवहार, जीवन शैली में परिवर्तन होगा। ऐसी परिस्थिति में नए विचारों एवं नई तकनीक का अधिग्रहण एवं विस्तरण तीव्र गति से होता है। यदि संगठन निष्क्रिय होता है तो उसका भी बहुत बुरा असर पड़ता है। तीसरा है पारिस्थितिकी कारक यानी इकोलॉजिकल या सिचुएशनल फैक्टर्स। नए विचारों के अधिग्रहण एवं विस्तरण प्रक्रिया में कई पारिस्थितिकी कारकों को भी बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। जैसे इसमें आता है रहन सहन यानी आपका जीवन स्तर कैसा है। जिनका जीवन स्तर ऊँचा होता है वे निम्न जीवन स्तर वाले किसानों की अपेक्षा नई तकनीकों को शीघ्रता से अधिग्रहित कर लेते हैं। फिर है कार्य की प्रकृति यानी नेचर ऑफ प्रैक्टिसेस। नए विचारों का अधिग्रहण कार्य की प्रकृति से सीधा संबंध रखता है। कार्य जटिल है तो उसे अपनाने में विलंब होगा। यदि कार्य पद्धति सरल होती है तो उसे आसानी व शीघ्रता से अपनाया जाएगा।
यदि नए विचारों को अपनाने में अधिक धन की आवश्यकता नहीं है और उसका प्रभाव छोटे पैमाने में परीक्षण करके देखा जा सकता है तो उस विचार को शीघ्रता से अपना लिया जाएगा। इसके अंतर्गत कुछ और बातें आती जैसे फार्म आय, यानी जो फार्म इनकम होती है, जिन कृषि फार्मों से आय अधिक होती है तो वही नई तकनीक का अधिग्रहण शीघ्रता से और अधिक तेज़ी से होता है। फिर है फार्म स्थिति यानी फार्म साइज़, जिन कृषि फार्मों का आकार बड़ा होता है वही नई तकनीक को शीघ्रता से अधिग्रहित कर लेते हैं। फिर है फिर है फार्म सूचना स्रोत यानी सोर्स ऑफ फार्म इंफॉर्मेशन। जिन किसानों के जो खेत होते हैं उनमें सूचना स्रोत एक से अधिक होते हैं तो ऐसे किसान नई तकनीक को शीघ्रता से अधिग्रहित कर लेते हैं। एक अध्ययन में यह पाया गया है कि जिन कृषकों का फार्म सूचना स्रोत केवल रिश्तेदार, मित्र एवं पड़ोसी होते हैं, ऐसे किसान नई तकनीकों का अधिग्रहण धीमी गति से करते हैं। और नवाचार की अभिग्रहण एवं विसरण प्रक्रिया में प्रसार कार्यकर्ता की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। जैसे यह लोगों को संभावित अभिग्रहणकर्ताओं के रूप में सुधार के लिए संपर्क करना और उसके साथ विश्वास और तालमेल का आधार बनाना। दूसरा है लोगों के साथ मिलकर उनकी ज़रूरतें, समस्याएँ जिन पर नई कार्य पद्धति संबंध हो उनकी पहचान करना, रुचि रखने वाले लोगों का मूल्यांकन और नई कार्य पद्धति का प्रयास करने के लिए प्रोत्साहित करना। फिर है नई कार्य पद्धति को अपनाने में विश्वास करने वाले लोगों का मार्गदर्शन करना, अन्य संभावित अभिकर्ताओं के माध्यम से प्रौद्योगिकी का प्रचार प्रसार करना, लोगों को उनके द्वारा अपनाए गए सुधारों और समीक्षा करने में, संतुष्टि प्राप्त करने में और स्वयं में आत्मविश्वास हासिल करने में सहायता करना, भविष्य में सुधार के लिए नए लक्ष्यों को स्थापित करने में लोगों का समर्थन करना। अब हम जानते हैं कि अभिग्रहण की माप कैसे की जा सकती है। तो भारत में अभिग्रहण को अलग-अलग तरीकों से मापा जाता है, जिसमें से कुछ हैं, जैसे सबसे पहला है अभिग्रहण सूचकांक। बोस द्वारा किसानों से कुछ जानकारी एकत्रित की गई थी, जिसमें उन्होंने किसानों से पूछा कि विस्तार सेवाओं द्वारा संस्तुत नई कार्य पद्धतियों में से उनके द्वारा कितनी अभिग्रहित की गई थी और कितने वर्षों के लिए की गई थी, और प्रत्येक वर्ष प्रत्येक कार्य पद्धति के अभिग्रहण के लिए उन्हें एक स्कोर दिया गया और उनके जोड़ यानी योग से अभिग्रहण सूचकांक मिला। जैसे अगर एक किसान ने पाँच साल तक एक व्यावसायिक उर्वरक और दो साल तक हर्बिसाइड का इस्तेमाल किया था तो उनका अभिग्रहण सूचकांक सात था। रे ने अपनी विधि में अध्ययनरत क्षेत्र के लिए एक विस्तृत सूची तैयार की, जिसमें उन्होंने उन्नत कृषि कार्य पद्धतियों जो किसानों के अनुरूप और उनके महत्व की थी उनको शामिल किया। अध्ययन के अंतर्गत किसानों से पूछा गया कि उस वर्ष में उन्होंने कौन सी कार्य पद्धति की अभिग्रहित की तथा उनका उपयोग किया और प्रत्येक अनुशंसकी कार्य पद्धति के लिए अभिग्रहण के लिए एक स्कोर दिया गया।
जिसके योग से एक किसान द्वारा अभिग्रहित खेत कार्य पद्धतियों के स्तर का सूचक है। रे के अनुसार जब अभिग्रहण को तकनीकी परिवर्तन के रूप में देखा गया तो इस विधि ने अभिग्रहण व्यवहार का व्यापक प्रतिनिधित्व किया गया। अभिग्रहण को मापने के लिए चट्टोपाध्याय द्वारा एक दृढ़ और व्यापक विधि अभिग्रहण अनुपात विकसित की गई थी। उनके अनुसार अभिग्रहण अनुपात एक अनुपात पैमाना है जो किसी व्यक्ति के अभिग्रहण व्यवहार को मापने के लिए विकसित किया गया है। अभिग्रहण अनुपात के द्वारा अभिग्रहण व्यवहार को मापने का तरीका अधिक सटीक है, क्योंकि इसमें संभावित सीमा, समय, स्थिरता और महत्वता जैसे सभी संबंधित परिकल्पनाएं शामिल होती हैं। इस विधि का उपयोग विभिन्न प्रकार की तकनीकों के साथ किया जा सकता है। हालांकि अधिक कार्य पद्धतियों के साथ डेटा का संग्रह करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो शिक्षार्थियों, इस इकाई में आपने अडॉप्शन यानी अभिग्रहण को जाना, नवाचार के अभिग्रहण एवं विसरण प्रक्रिया यानी डिफ्यूजन में प्रसार अभिकर्ता यानी एक्सटेंशन एजेंट की क्या भूमिका होती है इसको भी जाना, और अभिग्रहण दर की माप कैसे की जा सकती है इसको भी जाना। तो ग्रामीण विकास के लिए केवल पद्धतियों का विकास करना, अत्याधुनिक उपकरणों यंत्रों का निर्माण करना ही आवश्यक नहीं होता, बल्कि उसके साथ साथ जन जन तक पहुंचाना भी एक महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है। तो सामाजिक प्रणाली के साथ नव प्रवर्तन का डिफ्यूजन यानी विसरण किसी भी व्यक्ति द्वारा, समूहों के द्वारा इसके अभिग्रहण के माध्यम से होता है। अभिग्रहण प्रक्रिया एक प्रकार की निर्णयन प्रक्रिया है और नव प्रवर्तन को स्वीकार करने में निर्णय लेने की प्रक्रिया में काफ़ी लंबा समय लगता है, जिस दौरान व्यक्ति नव प्रवर्तन को स्वीकार करने संबंधी अंतिम निर्णय लेने से पहले कई प्रकार के बौद्धिक स्तरों से गुजरता है। जब ग्रहणकर्ता को नई तकनीकी अपनाने से संतुष्टि प्राप्ति हो जाती है, तभी वह पुराने विचार या पुरानी तकनीक को छोड़कर नई तकनीक ग्रहण करता है। सभी व्यक्ति नई पद्धति को एक ही समय में ग्रहण नहीं करते, बल्कि वे इसे एक सुव्यवस्थित समयानुक्रम में ग्रहण करते हैं और उन्हें इस आधार पर अभिग्रहणकर्ता श्रेणियों में वर्गीकृत भी किया गया है कि उन्हें एक नए विचार को कब से प्रयोग करना शुरू किया गया। धन्यवाद।